Welcome back to my YouTube channel Enjoy English with Bhavya Mam. आज हम 10th स्टैंडर्ड की Footprints without Feet का हमारा chapter number 6 the Making of a Scientist करेंगे। Making of a Scientist written by Robert W Peterson. ये कौन थे? बहुत ही फेमस अमेरिकन न्यूज़पेपर राइटर थे। बाद में ये ऑथर भी रहे, काफ़ी सारे इन्होंने मैगजीन में आर्टिकल्स लिखे, ठीक है। और बेसिकली ये किसके बारे में लिखते थे, इनके जो टॉपिक होता था वो स्पोर्ट्स से या स्काउटिंग से रिलेटेड होता था। एंड बाद में ड्यू टू लंग कैंसर इनकी डेथ हो गई। अब ये जो चैप्टर है हमारा, ये जो स्टोरी है, एज द टाइटल सजेस्ट कि मेकिंग ऑफ अ साइंटिस्ट, किसी साइंटिस्ट की बात हो रही है कि किस तरीके से कौन साइंटिस्ट बना। इस चैप्टर में क्या है, एक साइंटिस्ट है जिनका नाम है Richard H Ebright, और वो किस तरीके से साइंटिस्ट बने वो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। एक्चुअली क्या था कि जो Ebright थे उनके फादर की ना डेथ हो गई थी, काफ़ी अर्ली डेथ हो गई थी। तो उनकी जो मदर थी उनका एक ही सहारा था, मतलब उनके लिए सब कुछ उनकी मदर के लिए उनका बेटा Ebright था। और Ebright जो था वो स्कूल में काफ़ी अच्छा था, टॉप ग्रेड्स लाता था और काफ़ी ना ये क्यूरियस टाइप का बच्चा था, हर चीज़ को जानने की इच्छा रखता था। और at a very early age, मतलब बहुत ही अर्ली एज में क्या किया इसने, कलेक्ट की 25 स्पीशीज़ ऑफ बटरफ्लाइज, इसने कलेक्शन की, उस पर सर्च आउट किया। फिर बाद में क्या हुआ कि उसका इंटरेस्ट थोड़ा सा ख़त्म होने लगा। फिर उसकी मदर ने ना उसे एक बुक दी, बुक का नाम था द ट्रैवल्स ऑफ मोनार्क। अब मोनार्क क्या होती है, ये भी एक स्पीशीज़ होती है बटरफ्लाई की, ठीक है। तो ये मोनार्क बटरफ्लाइज के लिए यूज़ होता है मोनार्क, तो उसका इसमें इंटरेस्ट हुआ। फिर सेकेंड ईयर में क्या हुआ, जब वो हाई स्कूल गए तो उन्होंने और रिसर्च की। उन्होंने रिसर्च की कि जो बटरफ्लाइज होती हैं उसके ऊपर गोल्डन स्पॉट्स होते हैं, ठीक है, उनसे हॉर्मोन्स प्रोड्यूस होते हैं, उसका क्या लॉजिक है, उससे क्या किया जाता है, वो उन्होंने डिस्कवर किया। एट द एंड उन्होंने ये डिस्कवर किया कि किस तरीके से जो सेल है वो रीड कर पाते हैं ब्लूप्रिंट ऑफ द डीएनए। तो ये छोटी-छोटी डिस्कवरीज उन्होंने की और ये हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। Now let's begin the chapter the Making of a Scientist. At the age of 22, a former scout of the year excited the scientific world with a new theory on how cells work. वो कहते हैं कि 22 की एज में एक former, former is used for earlier, कि एक पुराने, कौन, scout of the year. Scout of the year का मतलब क्या है, स्काउट किसको बोला जाता है? एक्चुअली क्या होता है, ये भारत जो हमारी गवर्नमेंट है और गाइड है उनकी एक संस्था के लिए यूज़ होता है, जहाँ पर क्या किया जाता है, करेक्टर और मेंटल डेवलपमेंट कराई जाती है बच्चों की, ठीक है, बच्चों से लेके बड़ों तक सबकी कराई जाती है। और ये जो थे एक स्काउट ऑफ द ईयर थे, means he was a perfect combo of character as well as mental development.
एंड ही वॉज एक्साइटेड. उन्होंने क्या किया, उन्होंने पूरे साइंटिफिक वर्ल्ड में एक एक्साइटमेंट ला के रख दी। कैसे? जब उन्होंने एक नई थ्योरी दी। थ्योरी क्या थी कि हाउ सेल्स वर्क, कि सेल किस तरीके से काम करते हैं। Richard H Ebright, ये जो आपको क्लियर हो गए हमारे साइंटिस्ट और उनके कॉलेज रूममेट थे, उन्होंने एक्सप्लेन किया अपनी इस थ्योरी को एक आर्टिकल के थ्रू। एक आर्टिकल के थ्रू किस में लिखा, जो article proceedings of the National Academy of Science में। It was the first time this important scientific journal had ever published the work of college students. वो कहते हैं कि ये पहली बार ऐसा हुआ था कि इतनी इम्पॉर्टेंट, ये जो इम्पॉर्टेंट साइंटिफिक जर्नल, जर्नल आपको पता है न्यूज़पेपर या मैगजीन के लिए यूज़ होता है, तो पहली बार ऐसे हुआ कि इतनी इम्पॉर्टेंट साइंटिफिक मैगजीन में पब्लिश किया गया किसी कॉलेज स्टूडेंट्स का work. In sports, that would be like making the big leagues at the age of 15 and hitting a home run your first time at bat. अब उन्होंने एक एग्जाम्पल दिया है, वो बोलते हैं कि मान लो स्पोर्ट्स में एक लीग बनाना, बिग लीग्स बनाना, बिग लीग्स का मतलब क्या होता है, ग्रुप ऑफ स्पोर्ट्स क्लब, जहाँ पर लोग क्या करते हैं, एक दूसरे के साथ कम्पीट करते हैं, प्लेयर्स एक दूसरे के साथ कम्पीट करते हैं। एट द एज ऑफ 15, 15 की एज में लीग बनाना एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। And hitting a home run your first time at bat, और क्या करना, बैट के साथ पहली ही बारी में होम रन ले लेना। होम रन क्या होता है, ये एक्चुअली क्या होता है, एक पॉइंट जो आप स्कोर करते हो बेसबॉल में, और बेसबॉल में कैसे करते हो, by hitting the ball. Ball को आपने एकदम से हिट किया, इतनी दूर हिट किया कि आपको टाइम मिल गया कि आप उसके पूरी प्लेइंग फील्ड के फोर कॉर्नर्स में मूव कर सको बिफोर इट इज़ रिटर्न। तो वो ये कहना चाहता है कि उनकी जो अचीवमेंट थी वो इतनी बड़ी थी, जैसे स्पोर्ट्स में 15 की एज में बिग लीग्स बनाना या फिर फर्स्ट टाइम बैट से क्या लेना, होम रन लेना। For Richard Ebright, it was the latest in a long string of achievements in science and other fields, and it all started with butterflies. वो कहते हैं कि Richard Ebright के लिए इट वॉज द लेटेस्ट, ये सबसे लेटेस्ट था, सबसे लेटेस्ट अचीवमेंट थी किसमें, उनकी लॉन्ग स्ट्रिंग ऑफ अचीवमेंट में। लॉन्ग स्ट्रिंग यानी लॉन्ग चेन ऑफ अचीवमेंट जो उन्होंने साइंस में या बाकी फील्ड्स में लिए उसमें से ये लेटेस्ट वाली थी। And it all started with butterflies. और ये सब शुरू किसके साथ हुआ, बटरफ्लाइज के साथ। कैसे, हम देखते हैं। An only child, Ebright grew up north of Reading, Pennsylvania. There was not much I could do there, he said. अब क्या था, एज ओनली चाइल्ड, अब वो इकलौते बच्चे थे, ठीक है, जिसमें वो ग्रू अप हुए, बड़े हुए। कहाँ पर ग्रू अप हुए, नॉर्थ ऑफ रीडिंग। रीडिंग क्या है, एक प्लेस है, कहाँ पर, पेंसिल्वेनिया में, ठीक है। There was not much I could do there, he said. वो कहते हैं कि मैं यहाँ पर रह के ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता। I certainly could not play football और baseball with a team of one. अकेले मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं अकेले फुटबॉल या बेसबॉल एक टीम ऑफ वन, मतलब अकेला सिंगल, सिंगल के साथ तो नहीं खेल सकता ना, पूरी टीम तो बनेगी नहीं। But there was one thing I could do, लेकिन वहाँ पर सिर्फ एक चीज़ थी जो मैं कर सकता था, वो क्या, कलेक्ट थिंग्स, चीज़ों को कलेक्ट करना। So he did and did he ever, वो उसने किया और हमेशा किया throughout his life. Beginning in kindergarten, Ebright collect butterflies with the same determination that has marked all his activities. वो कहते हैं कि किंडरगार्टन क्या होता है कि स्मॉल चिल्ड्रन का स्कूल होता है, क्लियर। तो वो कहते हैं कि वहाँ पे जब उनकी बिगनिंग हुई तभी उन्होंने क्या शुरू कर दिया था, बटरफ्लाइज की कलेक्शन को शुरू कर दिया था, उसी डिटर्मिनेशन के साथ जिस डिटर्मिनेशन के साथ वो बाकी सारी एक्टिविटीज़ करते थे। ही ऑल्सो कलेक्टेड, उन्होंने क्या कलेक्ट किया, रॉक्स को कलेक्ट किया, फॉसिल्स को किया। फॉसिल आपको पता है रिमेन्स जो होते हैं प्लांट्स एनिमल्स के, कॉइन्स को कलेक्ट किया। And he became an eager astronomer too sometimes star gazing all night. और वो क्या थे, वो एक बहुत ही बड़े एक जिज्ञासु क्या बने, एस्ट्रोनॉमर बने। और कभी-कभी तो वो क्या करते थे, पूरी पूरी रात स्टार गेजिंग करते रहते थे। I was his only companion until he started school, his mother said. उनकी मदर क्या कहती हैं कि मैं अपने बेटे की एक ही कंपेनियन होती थी जब तक उसने स्कूल जाना शुरू नहीं किया था। After that I would bring home friends for him, उसके बाद मैं उसके लिए फ्रेंड्स को घर ले आती थी। But at night we just did things together, लेकिन रात को हम लोग काफ़ी सारी चीज़ें साथ में करते थे। Richie was my whole life. Richie is used for Richard, clear. वो कहती है अपने बेटे को प्यार से बुलाती होंगी रिची, वो कहती है कि वो मेरी पूरी ज़िंदगी था। उनके फादर की डेथ होने के बाद, when Richie was in third grade, जब रिची थर्ड क्लास में था तब उनके फादर की डेथ हो गई थी। अब उनके बाद उसकी पूरी दुनिया उनका बेटा रिची ही था। She and her son spent almost every evening at the dining room table. अब वो जो लेडी थी यानी उसकी मदर थी और उनका जो बेटा रिचार्डसन था, ये क्या करते थे, लगभग हर शाम पूरी की पूरी कहाँ बिताते थे, डाइनिंग रूम की टेबल पे बिताते थे। If he didn't have things to do I found work from him. और उसकी मदर क्या कहती है कि अगर इसके पास कोई काम करने को नहीं होता था ना तो मैं इसके लिए वर्क ढूंढ देती थी। I refer to mother here, not physical work, सिर्फ ये नहीं कि फिजिकल वर्क मैं उसको देती थी, बट लर्निंग थिंग्स मतलब काम करने का, चीज़ों को सीखने का काम मैं इसको देती थी। He liked it, he wanted to learn. अब वो जो बच्चा था उसको अच्छा लगता था and he wanted to learn, वो सीखना भी चाहता था। एंड लर्न ही डिड, और वो सीखता भी था। He learn top grades in school, वो स्कूल में हमेशा टॉप रहा, ठीक है। On everyday things he was just like every other kid, his mother said. और उसकी मदर क्या कहती है कि जो एवरीडे थिंग्स होती हैं यानी जो रोज़मर्रा के काम होते हैं उसमें वो बाकी बच्चों की तरह ही था, nothing special.
By the time he was in second grade, जब वो क्या हुआ, सेकेंड क्लास में हुआ था, Ebright हैड कलेक्टेड ऑल, मतलब वो बता रही हैं कि जब वो सेकेंड क्लास में था तभी उसने क्या कर लिया था, उसने कलेक्शन कर ली थी 25 स्पीशीज़ ऑफ बटरफ्लाइज की अराउंड हिज होम टाउन। जो भी उसके आसपास, घर के आसपास मिली वो सारी उसने कलेक्शन की। आपकी बुक में लिस्ट गिवन है जिसमें नेम मेंशन है कि कौन कौन सी बटरफ्लाइज उसने कलेक्ट की। That probably would have been the end of my butterfly collecting, he said. और वो कहते हैं कि शायद वहीं मेरा जो ये कलेक्शन ऑफ बटरफ्लाई था उसका एंड हो गया था, वो कहते हैं। But then my mother got me, कैसे एंड हो गया था? एंड तब हुआ कि जब उसकी मदर ने उसको क्या ला के दी, एक बुक ला के दी, एक चिल्ड्रन बुक ला के दी जिसका नाम क्या था, the travels of monarch X. Monarch क्या है, स्पीशीज है एक बटरफ्लाई की, ठीक है। तो you can say name of a butterfly, monarch butterfly. That book which told, ये ऐसी बुक थी जो बताती है कि how monarch butterflies migrate to Central America, कि किस तरीके से ये जो मोनार्क बटरफ्लाइज होती हैं ये माइग्रेट करके कहाँ जाती हैं, सेंट्रल अमेरिका में जाती हैं। और ये जो बुक थी इसने क्या कर दिया, open the world of science to the eager young collector. मतलब उस जो यंग कलेक्टर था, ईगर यानी बहुत ही जिज्ञासु, ये जो यंग बच्चा था, यंग कलेक्टर था, चीज़ों को कलेक्ट करने वाला था, इसके लिए एक नया संसार खोल दिया। किसका संसार, किसका वर्ल्ड, साइंस का world. Clear. At the end of the book readers were invited to help study butterfly migrations. अब ये जो बुक की एंडिंग थी उसमें क्या किया गया था, रीडर्स को इनवाइट किया गया था, किया कि आप अपनी हेल्प कर सकते हो बटरफ्लाइज की माइग्रेशन को स्टडी करने में। दे वर आस्क्ड, उनको ये बोला गया कि आप क्या करो, to tag butterflies. Tag butterflies का मतलब क्या होता है, पहले तो ये देखो। टैग बटरफ्लाइज का मतलब ये होता है कि बटरफ्लाइज को ना पकड़ के उसके ऊपर कुछ स्टिकी सा सब्सटेंस लगा देते हैं जिसके ऊपर ये मेंशन कर देते हैं कि किस डेट को हमने उसको पकड़ा, ठीक है, clear. Asked to tag butterflies for research by Doctor Frederick A Urquhart of the University of Toronto, Canada. अब ये क्या था, ये कहते हैं कि कनाडा की जो यूनिवर्सिटी के ये जो डॉक्टर थे इनके द्वारा रिसर्च के लिए टैग चिपकाने के लिए कहा गया था। अब जो Ebright की मदर थी उन्होंने इनको लिखा, डॉक्टर उर्खार्ट को लिखा, एंड सून बहुत ही जल्दी क्या हुआ, Ebright ने ये शुरू कर दिया। उसने क्या किया, was attaching light adhesive tags to the wings of monarch. उन्होंने लाइट यानी हल्का, एडेसिव होता है स्टिकी सब्सटेंस, स्टिकी सा एक टैग लगा देता था किसके ऊपर, बटरफ्लाइज के विंग्स के ऊपर, मोनार्क बटरफ्लाई के विंग के ऊपर। और anyone who found a tag butterfly was asked to send the tag to doctor Urquhart. और ये कहा जाता था कि जिस किसी को भी टैग लगी हुई ये जो बटरफ्लाई मिलेगी तो वो क्या करेगा, उस बटरफ्लाई को डॉक्टर के पास पहुंचाना होगा, मतलब उसके पास पहुंचाने को कहा जाता था।
The butterfly collecting season around Reading last six weeks in summer, in late summer. ये कहते हैं कि जो ये बटरफ्लाई कलेक्शन का सीज़न होता था अराउंड रीडिंग, रीडिंग आपको पहले भी बताया था, ये एक जगह का नाम है, ठीक है। इस प्लेस में वो कलेक्शन का सीज़न कब रहता था? लेट समर के जो पिछले वाले सिक्स वीक्स होते थे उसमें ही रहता था। If you are going to chase them one by one you won't catch very many. वो कहते हैं चेज होता है किसी को फॉलो करना, पकड़ना। अगर आप क्या करोगे, एक एक करके पकड़ोगे तो आप ज़्यादा कैच नहीं कर पाओगे। तो फिर नेक्स्ट स्टेप Ebright ने क्या लिया, was to raise a flock of butterflies. Flock यानी ग्रुप, बटरफ्लाइज का ग्रुप, और रेज यानी उसने क्या बोला कि एक एक करके तो होगा नहीं, तो मैं एक ग्रुप ऑफ बटरफ्लाइज को पाल ही लेता हूँ, ठीक है। He would catch a female monarch. उसने क्या किया, एक फीमेल मोनार्क को कैच किया, उसके एग्स निकाले, उसको रेज किया अपनी बेसमेंट में, जो भी उसके घर की है जहाँ की भी होगी, थ्रू देयर लाइफ साइकिल। अब क्या किया, उसकी पूरी की पूरी लाइफ साइकिल को ऑब्जर्व किया, उसके सहारे उनको ग्रो किया। वो क्या थी कि वो एग से पहले कैटरपिलर बनी, फिर वो प्यूपा बनी। प्यूपा क्या होती है कि अर्ली स्टेज होती है बटरफ्लाई की। उसके बाद वो एडल्ट बटरफ्लाई बन गई, यानी फुली ग्रो हो गई। देन उसने क्या किया, he would tag the butterflies wings. अब वो क्या करता कि बटरफ्लाई के विंग के ऊपर टैग लगा देता, टैग यानी कोई स्टिकर लगा देता, and let them go. For several years his basement was home to thousands of monarchs in different stages of development. वो कहता है कि कई सालों तक क्या रहा कि उसका जो बेसमेंट था वो घर था हज़ारों मोनार्क बटरफ्लाइज का in different stages of development. Eventually I began to lose interest in tagging butterflies. लेकिन फाइनली क्या हुआ कि मेरा ये जो इंटरेस्ट था ये बटरफ्लाइज को टैग करने में, ये भी ख़त्म होने लगा। क्यों ख़त्म होने लगा? एज इट्स टीडियस, टीडियस यानी बहुत ही ज़्यादा टायरिंग, मुझे बहुत थकान होती थी। And there is not much feedback, और ज़्यादा कोई रिजल्ट आता नहीं था, फीडबैक मिलता नहीं था। Ebright कहते हैं in all the time I did it he laughed. वो कहते हैं इस इस सारे समय मैंने ये किया, मैंने क्या किया, हंसा। वे वो हंसता भी है। वो कहते हैं only two butterflies I had tagged. वो कहता है कि सिर्फ दो ही बटरफ्लाई जिन पे मैंने टैग लगाया था वो दोबारा से रिकैप्चर हुई, दोबारा पकड़ी गई। And they were not more than seventy five miles from where I lived. और जहाँ पे वो रह रहा था वो उससे कितनी दूर नहीं गई थी, सेवेंटी फाइव मील से ज़्यादा दूर नहीं गई थी। Then in seventh grade he got a hint of what real science is when he entered a county science fair and lost. अब जब वो सेवेंथ क्लास में हुआ, ठीक है, तो उसे एक हिंट मिला कि रियल साइंस क्या होती है, रियलिटी उसकी क्या है। जब उसने कहाँ पर एंटर किया, एक सिंगल एक सिंगल साइंस फेयर में एंटर किया और वहाँ पर एक लॉस हो गया, मतलब वो हार गया, उसको कुछ नहीं मिला। क्यों नहीं मिला? It was really a sad feeling to sit there, और उस टाइम पर उसको बहुत बुरा लग रहा था, नेचुरल है वहाँ पर बैठना। And not get anything while everybody else had won something, उसे कुछ नहीं मिला, बाकी सबको कुछ ना कुछ जीता।
Ebright कहते हैं his entry was slides of frog tissues which he showed under a lenscope. वो बोलते हैं कि उन्होंने क्या किया था, उसने जो मेंढक होता है, जो फ्रॉग होते हैं, उसके टिश्यू की स्लाइड्स को दिखाया था, ठीक है, और कैसे दिखाया था, माइक्रोस्कोप के अंडर दिखाया था। तो उसने आ, मतलब ये उसकी प्रेजेंटेशन थी। उसने ये रियलाइज़ किया कि जो विनर्स हैं उन्होंने क्या ट्राई किया, उन्होंने रियल एक्सपेरिमेंट को करने की कोशिश की, नॉट सिंपली उन्होंने सिर्फ एक नीट डिस्प्ले नहीं किया, सिर्फ दिखा नहीं दिया माइक्रोस्कोप के नीचे या कुछ, उन्होंने रियल एक्सपेरिमेंट किया। That's why they are the winners and he is not. Already the competitive spirit that drives Richard Ebright was appearing. अब उसके अंदर क्या था, एक कॉम्पिटिटिव स्पिरिट आ गया। नेचुरल है कि वो जीतने, उस मतलब हारने के बाद वो थोड़ा सा आ जाता है ना, कंपटीशन वाला स्पिरिट आ गया। और उसने क्या किया, इसको रिचार्ड को ड्राइव्स, ड्राइव्स होता है उत्साहित करना, उसको उत्साहित किया बहुत ज़्यादा, जो उसमें दिखाई देने लगा। I knew that for the next year's fair I would have to do a real experiment. वो कहता है कि मैं जानता था कि नेक्स्ट ईयर जब भी ये फेयर लगेगा तो मुझे भी कुछ क्या करना पड़ेगा, रियल एक्सपेरिमेंट करके दिखाना पड़ेगा। He said the subject I knew most, वो कहते हैं कि वो सब्जेक्ट जो जिसके बारे में सबसे ज़्यादा जानता था वो क्या था, about was the insect work. वो इंसेक्ट वर्क के बारे में जानते थे। I had been doing in the past several years, और यही इंसेक्ट वर्क था जो मैं पिछले कई सालों से कर रहा था। So he wrote to Doctor Urquhart for ideas and back came a stack of suggestions for experiment. अब उन्होंने क्या किया, डॉक्टर को लिखा फॉर आइडियाज़ कि वो उन्हें आइडिया दे कि उन्हें क्या ऐसा करना चाहिए that would look like real experiment. और उन्होंने क्या किया, वापसी में जवाब में बंडल ऑफ सजेशंस दी। स्टैक का मतलब होता है काफ़ी सारी सजेशंस देना for experiment. And those kept Ebright busy all through high school. और वो सारे सजेशंस, वो सारे आइडियाज़, वो सारे एक्सपेरिमेंट्स ने उसको पूरे थ्रू आउट हाई स्कूल क्या रखा, बिजी रखा। And led to prize projects. और उसके वजह से क्या हुआ, वो काफ़ी सारे उसने प्राइज प्रोजेक्ट्स की तरफ उसको लेके गया in county and international science fair. For his eighth grade project. अब एट्थ ग्रेड प्रोजेक्ट यानी अपनी एट्थ क्लास के प्रोजेक्ट के लिए एल्बर्ट ने क्या ट्राई किया, देखो उसने ये ट्राई किया कि मैं फाइंड आउट करूँगा क्या कि ये जो मोनार्क कैटरपिलर्स होती है ना, हर थोड़े सालों के बाद उनको एक वायरल डिजीज़ हो जाता है और जिसकी वजह से ये जो कैटरपिलर्स हैं, ये जो मोनार्क कैटरपिलर्स होती हैं, इनकी डेथ हो जाती है। तो इस डिजीज़ का कारण क्या है, मैं ये फाइंड आउट करूँगा। Ebright ने क्या सोचा कि ये जो डिजीज़ है ना, ये शायद किससे कैरी होके आती है, बिटल से। बिटल भी एक फ्लाइंग इंसेक्ट होता है, तो इससे कैरी होके आती है और इन बर्ड्स को, इन बटरफ्लाइज के ऊपर आती हैं और जिसकी वजह से इनकी डेथ हो जाती है। मे बी एक कॉज हो सकता है।
तो उसको उसने एक्सपेरिमेंट करने के लिए क्या किया, उसने ना ही tried raising caterpillars in the presence of beetle. उसने कैटरपिलर्स को रेज किया, मोनार्क कैटरपिलर को रेज करने की कोशिश की बिटल्स की प्रेजेंस में, कि देखता हूँ कि क्या होता है, कि ये इनको, अ, डिजीज़ वायरल करती हैं नहीं करती, इनका मतलब इनकी डेथ की रीज़न ये बिटल्स हैं या नहीं है, ठीक है। लेकिन क्या हुआ, I didn't get any real results. वो कहते हैं कि मुझे कोई भी रियल रिजल्ट नहीं मिला। मतलब ये तो क्लियर हो, ये क्लियर हो गया कि बिटल्स की वजह से इनकी जो डेथ है, यानी ये जो वायरल डिजीज़ होता है वो बिटल्स उसके पीछे रीज़न नहीं है। But I went ahead and showed that I had tried the experiment, experiment. लेकिन फिर भी मैं आगे गया, जो भी उसका फेयर था या जहाँ पर भी उस पर जाना था उसमें वहाँ उसने शो किया कि मैंने इस इस तरीके से एक्सपेरिमेंट को ट्राई किया है and this time I won, और इस बार मैं जीत गया। The next year his science fair project was testing the theory that viceroy butterflies copy monarch. अब अगले साल जब साइंस फेयर प्रोजेक्ट था उसमें क्या टेस्ट की गई, एक थ्योरी। थ्योरी क्या थी कि जो वाइसरॉय बटरफ्लाइज होती है, वाइसरॉय भी क्या है, एक स्पीशीज है बटरफ्लाइज की, ये किसको कॉपी करती है, मोनार्क बटरफ्लाइज को। क्यों करती है, देखो the theory was that viceroys look like monarch. वो कहते हैं अगर आप देखने की कोशिश करो तो वो ऑलमोस्ट क्या है, सिमिलर भी लगती हैं और नहीं भी लगती तो वो कोशिश करती हैं मोनार्क की जैसे दिखने की, क्योंकि मोनार्क जो है उनका टेस्ट इतना अच्छा नहीं होता जो बर्ड्स को अच्छा नहीं लगता। मतलब बर्ड्स जो है मोनार्क बटरफ्लाई को खाना अवॉइड करती हैं, इसलिए वाइस बटरफ्लाई भी क्या चाहती हैं कि they also look like monarch butterfly, ताकि बर्ड्स हमें भी ना खाएं। Viceroys on the other hand do taste good to birds, लेकिन जो वाइसरॉय होते हैं, बटरफ्लाइज होती हैं, इनका टेस्ट जो है काफ़ी अच्छा लगता है बर्ड्स को। So the more they took look like monarch, तो वो कहती हैं कि अगर जितनी ज़्यादा हम मोनार्क की तरह लग-, लगेंगी, दिखेंगी, the less likely they are to become a bird's dinner. उस तो जितनी ज़्यादा वो मोनार्क की तरह लगेंगी उतना ही कम वो बर्ड्स का डिनर बनेंगी। Clear? Ebright's project was to see whether in fact birds would eat monarch. अब एब्राइट का जो प्रोजेक्ट था वो ये देखना था कि जो बर्ड्स होते हैं वो मोनार्क को खाती हैं या नहीं खाती। उन्होंने क्या देखा, he found that a starling would not eat ordinary bird food. कि स्टारलिंग क्या होती है, मैना के लिए यूज़ होता है, ठीक है। जो मैना होती है वो क्या करती है, आम पक्षी वाला खाना नहीं खाती थी, वो क्या करेगी मोनार्क्स को, it would eat all the monarchs it could get. वो जितनी भी मोनार्क्स मिले, मोनार्क मिलेंगी उसको उन सबको खा जाएगी। Ebright said later research by other people showed that viceroys probably do copy the monarch. Ebright कहते हैं कि बाद में और भी कई लोगों ने रिसर्च की, उन्होंने भी ये चीज़ शो की कि जो वाइसरॉयज होती हैं वो शायद मोनार्क को कॉपी करने की कोशिश करती है। और ये जो प्रोजेक्ट था इसको फर्स्ट प्राइज़ मिला जूलॉजी डिवीज़न में, और ओवरऑल अगर हम साइंस फेयर की बात करें तो उसमें उसको थर्ड प्राइज़ मिला।
In his second year in high school, अब सेकेंड ईयर की बात है हाई स्कूल में, Richard Ebright began the research that led to his discovery of an unknown insect hormone. Indirectly it also led to his new theory on the life of cells. वो कहते हैं कि जब सेकेंड ईयर में थे वो हाई स्कूल में, तो उन्होंने एक रिसर्च शुरू की। उस रिसर्च वो कहाँ पर ले गई, उन्हें एक डिस्कवरी की तरफ ले गई। किसकी डिस्कवरी? एक अननोन इंसेक्ट हार्मोन की, कि भाई ये क्या है, मतलब हार्मोन कौन सा है ये भी आगे मैं आपको बताऊंगी। इनडायरेक्टली वो ये कहना चाहता है कि वो किसकी तरफ ले गई, उसकी जो नई थ्योरी थी कि life of the cell, starting में यही पढ़ा था ना हमने, उसकी तरफ इसको ले गई। अब वो क्या है ये देखो, क्लियर हो जाएगा आगे आपको। The question he try to answer was simple. जो क्वेश्चन वो आंसर करने की कोशिश कर रहा था बिल्कुल सिंपल था। वो क्या क्वेश्चन था देखो, what is the purpose of the 12 tiny gold spots on a monarch pupa. वो कहते हैं कि जो मोनार्क बटरफ्लाई है, मोनार्क प्यूपा है, उसके ऊपर ना छोटे छोटे 12 टिनी टाइनी गोल्ड स्पॉट्स होते हैं, उसका पर्पस क्या होता है। कहते हैं कि everyone assume the spots were just ornamental. Ebright said, Ebright कहते हैं कि हर कोई ये एज्यूम करता है कि जो स्पॉट्स होते हैं वो सिर्फ एक ऑर्नामेंटल होते हैं, डेकोरेशन के लिए होते हैं, सजावट के लिए होते हैं, लेकिन जो डॉक्टर है वो इस बात पे बिलीव नहीं करते हैं। टू फाइंड द आंसर, इस आंसर को फाइंड आउट करने के लिए कि क्या पर्पस होता है उन 12 गोल्डन स्पॉट्स का, Ebright और उसके अनदर एक्सीलेंट साइंस स्टूडेंट, यानी और भी कोई इंटेलिजेंट जो साइंस स्टूडेंट होगा, उसका फ्रेंड होगा, first had to build a device. उन्होंने क्या सोचा कि हमें जो है सबसे पहले क्या करना पड़ा, एक यंत्र बनाना पड़ा, एक डिवाइस बनाना पड़ा दैट शोड, जो क्या शो करता था कि जो स्पोर्ट्स हैं, जो, अ, उसके ऊपर प्यूपा के ऊपर जो स्पोर्ट्स हैं वो क्या प्रोड्यूस करते हैं, एक हार्मोन को प्रोड्यूस करते हैं, और वो जो है हार्मोन का प्रोड्यूस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है बटरफ्लाई की फुल डेवलपमेंट के लिए। अब ये हार्मोन वाला कंसेप्ट आपको क्लियर हो गया ना कि जब ऊपर ये आया था कि रिचार्ड ने एक रिसर्च शुरू की जिसकी वजह से उसने डिस्कवरी कर दी एक इंसेक्ट हार्मोन की, तो वो हार्मोन कौन सा है, कहाँ से निकलता है, जो प्यूपा के ऊपर 12 टाइनी गोल्ड स्पॉट्स होते हैं मोनार्क प्यूपा, प्यूपा के ऊपर, उसके अंदर से एक हार्मोन निकलता है जो बटरफ्लाई की फुल डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। This project won Ebright first place in the county fair and entry into the International Science and Engineering Fair. और ये जो प्रोजेक्ट था इसने क्या किया, Ebright को फर्स्ट प्लेस दिलाया काउंटी फेयर में और उसको एंट्री मिल गई international science and engineering fair में। देयर ही वोन, वहाँ पर उसे थर्ड प्लेस मिला जूलॉजी में। He also got a chance to work during the summer of the entomology laboratory of the Walter Reed Army Institute of Research. इसके अलावा उन्हें चांस मिला कहाँ पर काम करने का, समर्स में, ड्यूरिंग द समर्स कहाँ पर, एंटोमोलॉजी लेबोरेटरी। एंटोमोलॉजी क्या होती है, एक इंसेक्ट रिलेटेड साइंस होती है, उस लैब में काम करने को मिला जो किसकी थी, Walter Reed Army Institute of Research की थी।
As a high school junior, Richard Ebright continued his advanced experiments on the monarch pupa. अब as a high school junior के रूप में उसने क्या किया, अपनी जो जर्नी थी, मतलब ये जो एक्सपेरिमेंट जो वो करता रहता था उसको कंटिन्यू रखा, और ये एक्सपेरिमेंट मोनार्क प्यूपा वाला इसको भी कंटिन्यू रखा। That year his project won first place at the international science fair. उस साल क्या हुआ कि उसके प्रोजेक्ट को फर्स्ट प्राइज़ मिला इंटरनेशनल साइंस फेयर में, and gave him another chance to work, और जिससे उसको एक और चांस मिला काम करने का, कहाँ पर, आर्मी लैब में during the summer. In his senior year he went a step further. अब क्या हुआ, जब वो सीनियर वर्षों के दौरान, सीनियर ईयर में जब वो हुआ तो वो एक, एक स्टेप और आगे गया। उसने क्या किया, he grew cells from a monarch wing in a culture and showed that the cells would divide and develop into normal butterfly wings scales only if they were fed the hormone from the gold spots. अब उसने क्या किया, सबसे पहले देखो कल्चर। कल्चर का मतलब होता है कि किसी पर्टिकुलर, अ, मतलब टेम्परेचर में रखना किसी को, आप इन शॉर्ट लैब भी कह सकते हो, ठीक है। अब ये जो हमारा रिचर्ड है उसने क्या किया, उसने मोनार्क के विंग्स को एक लैब में रखा, ठीक है, और ये शो किया कि जो सेल्स होते हैं, कि जो उसके अंदर सेल्स होते हैं वो डिवाइड होते हैं और डेवलप होते हैं। डेवलप होकर नॉर्मल बटरफ्लाई बनती है, विंग स्केल्स में प्रॉपर डेवलप हो जाते हैं। लेकिन ये डिवीज़न, ये डेवलपमेंट तभी होती है अगर, कब होती है, if they were fed the hormone from the gold spots, अगर उन्हें उस गोल्ड स्पॉट से निकलने वाले हार्मोन से फेड किया जाए तभी, अदरवाइज नहीं। That project won first place for zoology at the international fair. और ये जो प्रोजेक्ट था इसको फर्स्ट प्राइज मिला कहाँ पर, zoology at the international fair. He spend the summer after graduation doing further work. अब उसने क्या किया, अपनी पूरी समर ग्रेजुएशन के बाद फर्दर इन्हीं सब कामों में निकाल दी। एट द आर्मी लैब में उसने काम किया and at the lab of US department of agriculture में किया। The following summer after his freshman year at Harvard University, Ebright went back to the Department of Agriculture lab. अब वो कहते हैं द फॉलोइंग समर, अगली गर्मियों में, and after his freshman year मतलब कि फ्रेश ईयर के बाद यानी सेकेंड ईयर में, ठीक है, कहाँ पर, जहाँ हार्वर्ड, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का जब उसका सेकेंड ईयर था, अगली गर्मियों में Ebright जो है वापस से कहाँ गया, वहीं डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर लैब में गया और उसने और काम किया उन गोल्ड स्पॉट्स हार्मोन्स के ऊपर। Using the lab sophisticated instrument, यानी लैब के जो कॉम्प्लिकेटेड एडवांस्ड इंस्ट्रूमेंट्स थे उनका यूज़ करके उसने क्या किया, he was able to identify, वो आइडेंटिफाई कर पाया कि जो हार्मोन्स होते हैं इनका केमिकल स्ट्रक्चर कैसा होता है।
A year and a half later, during his junior year, Ebright got the idea for his new theory about cell life. It came while he was looking at X-ray photos of the chemical structure of a hormone. अब वो कहते हैं कि डेढ़ साल के बाद उनके जूनियर ईयर के दौरान Ebright को एक आइडिया आया। आइडिया क्या आया? For his new theory about cell life. एक नई थ्योरी उनके माइंड में आई सेल लाइफ को लेके। और वो कब आई? जब उन्होंने क्या देखा, जो chemical structure of a hormone उन्होंने बनाया था उसकी एक्सरे की फ़ोटो को देखा, तब उन्होंने ये देखा कि एक नई थ्योरी है सेल लाइफ की, मतलब हर लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर एक सेल होता है। When he saw those photos, Ebright didn't shout. और जब उन्होंने वो फोटोज़ को देखा और उनके माइंड में एक कंसेप्ट आया तो वो खुशी से चिल्लाए नहीं, यूरेका। यूरेका क्या होता है? क्राई ऑफ विक्ट्री, की जीत की एकदम से चिल्लाना जीत में। तो इस तरीके से ना वो चिल्लाए और ना ही उन्होंने ये कहा I have got it. But he believed that, बल्कि वो क्या विश्वास करते थे, along with his findings about insect hormones, the photos gave him the answer to one of the biology puzzles. वो कहते हैं कि जो वो फाइंडिंग कर रहे थे, मतलब जो इंसेक्ट हार्मोन की ये सारी चीज़ें फाइंड करने की कोशिश कर रहे थे, इसके साथ साथ ये जो फोटोज़ थी उसने क्या किया, एक बहुत ही बड़ी बायोलॉजी की पज़ल को सॉल्व कर दिया है, उसका आंसर दे दिया है। वो क्या है देखते हैं। How the cell can read the blueprint of its DNA. ये हमारी बहुत बड़ी पज़ल होती थी, क्या कि सेल किस तरीके से रीड कर लेते हैं ब्लूप्रिंट को डीएनए की। मतलब अब ये ब्लूप्रिंट क्या होता है? ब्लूप्रिंट का मतलब होता है किसी भी चीज़ का बेस तैयार करना, यानी फोटोग्राफिक प्लान बनाना या नॉर्मल आप प्लान बनाओ, आप एग्जाम देते हो, आप कहते हो ना मैम ब्लूप्रिंट दे दो, तो आपके पास क्या आता है, एक स्ट्रक्चर्स आ जाता है, एक बेस मिल जाता है आपको, दैट इज़ ब्लूप्रिंट, ठीक है। या फिर हम घर बनाते हैं, आर्किटेक्ट से हम लोग ब्लूप्रिंट लेते हैं। और डीएनए क्या होता है हमारा? डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड होता है। तो वो कहता है कि ये हमारी पजल सॉल्व हो गई कि किस तरीके से सेल जो है रीड कर लेते हैं ब्लूप्रिंट ऑफ इट्स डीएनए। कैसे रीड करते हैं बेटा, कि जो हर सेल होता है, हर सेल के अंदर डीएनए होता है, ठीक है। और डीएनए की ही हेल्प से हमें ये पता चलता है कि वो जो सेल है ना वो किस ऑर्गेनिज्म का है, मतलब ह्यूमन बीइंग का है या एनिमल का है, किसका है। सब चीज़ें यही कंट्रोल करता है। यही क्या बताता है कि हेरिडिटी क्या है हमारी, मतलब जो हमारी करेक्टरिस्टिक है फिजिकल मेंटल, जो भी हम पेरेंट्स से इनहेरिट करते हैं वो सब यही बताता है। तो ये हमें पता चला कि हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर एक सेल है और सेल जो है वो रीड करता है क्या, blueprints of its DNA. DNA is a substance in the nucleus of a cell that controls heredity. देखो अब और भी क्लियर हो जाएगा कि डीएनए जो है वो क्या होता है, एक ऐसा सब्सटेंस होता है जो किसके अंदर प्रेजेंट होता है, सेल के न्यूक्लियस के अंदर, मतलब सेल के सेंटर के अंदर। हर ऑर्गेनिज्म के अंदर सेल है, उसके अंदर एक सेंटर है जिसके अंदर क्या है, डीएनए है, ठीक है। और वो क्या करता है, हेरिडिटी को कंट्रोल करता है। It determines the form and function of the cell, और यही डिटरमाइन करता है कि सेल किस फॉर्म में है या किस तरीके से वो फंक्शंस कर रहा है। Thus DNA is the blueprint for life, इसलिए उसको क्या बोला गया है डीएनए को कि ये क्या है, ब्लूप्रिंट है लाइफ का, यही हमें लाइफ के बारे में बताता है। Ebright and his college roommate, Ebright और उसका कॉलेज रूममेट जिसका नाम क्या था, जेम्स आर वोंग था, उन्होंने क्या किया, पूरी रात काम किया, पिक्चर्स को ड्रॉ किया, बहुत सारे प्लास्टिक मॉडल्स ऑफ मॉलिक्यूल्स बनाए, ये शो करने के लिए हाउ इट कुड हैपन, कि ये सब कैसे होता है, ठीक है, ये सब किस तरीके से हो रहा है, कैसे हो सकता था। Together they later wrote the paper that explain the theory, और फिर उसके बाद दोनों ने मिलके ये सारे जो एक्सपेरिमेंट उन्होंने पहले ड्रॉ किए, कंस्ट्रक्ट किए, उसको एक पेपर पे लिखा जो इस पूरी थ्योरी को क्या करता था, explain. Surprisingly no one who knew him, वो कहते हैं सरप्राइजिंग क्या था कि no one who knew him, मतलब जो उसको नहीं जानने थे, उसको जानने वालों के अलावा, वो तो जानते ही थे कि जो रिचर्ड है वो बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट है। तो रिचर्ड Ebright जो है उसने कहाँ से ग्रेजुएट हुआ, फ्रॉम हार्वर्ड से हुआ, ये हमने पहले ही पढ़ा, विद हाईएस्ट ऑनर्स। और सेकंड आया वो in the class of 1510 students की क्लास में से उसकी क्या रैंक थी, पोजीशन थी, सेकेंड थी। Ebright went on to become a graduate student researcher at Harvard Medical School. वो क्या बन गया, वो एक ग्रेजुएट स्टूडेंट रिसर्चर बना यहाँ के स्कूल में, मेडिकल स्कूल में। There he began doing experiment to test his theory. वहाँ पर भी उसने क्या किया, अपने एक्सपेरिमेंट्स को शुरू किया अपनी थ्योरी को टेस्ट करने के लिए। If the theory proves correct, और वो ये क्या कहता था कि अगर मेरी ये जो थ्योरी है वो सही प्रूव होती है, then it will be a big step toward understanding the process of life. तो ये क्या होगा कि जीवन में, मतलब ये लाइफ के प्रोसेस ऑफ लाइफ को समझने में एक बहुत ही बड़ा स्टेप होगा। It might also lead to new ideas for preventing some type of cancer and other diseases. मतलब अगर ये थ्योरी सही प्रूव होती है तो ये भी पॉसिबिलिटी है कि ये हमें नई आइडियाज़ दें किस तरीके से हम लोग स्टॉप कर सकते हैं कैंसर को या बाकी डिजीजेस को। All of this is possible because of Ebright scientific curiosity. और वो कहते हैं कि ये सब चीज़ें तभी पॉसिबल हो पाई हैं क्योंकि Ebright के अंदर एक साइंटिफिक क्यूरियोसिटी थी, एक जिज्ञासा थी, हर चीज़ को जानने की इच्छा थी। His high school research into the purpose of the spots on a monarch pupa eventually led him to his theory about cell life. वो कहता है कि उसकी ये जो हाई स्कूल रिसर्च था, मतलब उसने शुरू कहाँ से किया था कि वो स्पोर्ट्स के ऊपर सर्च आउट करेगा जो प्यूपा के ऊपर होता है, और वो इवेंचुअली यानी फाइनली वो उसे किस तरफ ले गए, थ्योरी अबाउट सेल लाइफ की तरफ ले गया। कहाँ से शुरू हुआ था वो बटरफ्लाई से और कहाँ पर पहुँच गया।
Richard Ebright has been interested in science since he began he first began collecting butterflies. वो कहता है कि ये जो है साइंस में पहले से इंटरेस्टेड था, जब उसने शुरू में सेकेंड क्लास में क्या शुरू किया था, कलेक्शन ऑफ बटरफ्लाईज स्टार्ट किया था, बट नॉट सो डीपली, लेकिन इतनी डीपली भी नहीं किया था कि वो बाकी इंटरेस्ट के लिए उसके पास टाइम ना हो, बाकी चीज़ें भी साथ साथ वो करता रहा ना। Ebright also become a champion debater. इसके साथ साथ देखो वो क्या बना, एक चैम्पियन डिबेटर भी था, पब्लिक स्पीकर भी था, एक गुड कैनोइस्ट भी था। कैनोइस्ट कौन होते हैं? जो लाइट बोट्स को चलाते हैं वो। And all around outdoor person भी था। He is also an expert photographer particularly of nature and scientific exhibits. और वो क्या था, एक एक्सपर्ट फोटोग्राफर भी था, स्पेशली किसमें, नेचर में, और जो भी साइंटिफिक एग्जिबिट्स होते हैं, एग्जीबिशंस होते हैं, प्रदर्शनियाँ होती हैं, उनको लेकर भी, ठीक है। In high school Richard Ebright was a straight a student. वो कहते हैं कि जब वो वहाँ पर था, इन हाई स्कूल में जब वो था तो वो कैसा था, एक स्ट्रेट स्टूडेंट था, मतलब एक बहुत ही सीधा साधा सा बच्चा था। Because learning was easy he turned a lot of energy towards the debating and model United United Nations club. और क्या था कि लर्निंग जो है उस टाइम पर वो मतलब क्योंकि वो सीखना आसान था, ठीक है, तो वो क्या बन गया, उसने बहुत सारी अपनी एनर्जी कहाँ पर लगाई, डिबेटिंग की तरफ और मॉडल यूनाइटेड नेशन क्लब्स की तरफ। He also found someone to admire, Richard A. अब वहाँ पर क्या था कि उसे एक पर्सन और भी मिला जो उसको एडमायर करता था, उसको प्रेज करता था। वो कौन थे? उसके सोशल स्टडीज़ के टीचर, जिनका नाम क्या था, वियर था, ठीक है। And adviser to both club. और ये क्या थे, दोनों क्लब के एडवाइज़र थे, डिबेटिंग वाले के भी और मॉडल यूनाइटेड नेशन वाले के भी, ठीक है। और ये एक परफेक्ट परफेक्ट पर्सन थे फॉर मी देन, उस टाइम पर वो मेरे लिए बिल्कुल ही परफेक्ट थे। He open my mind to new ideas, Ebright said. और एब्राइट क्या कहते हैं कि उन्होंने क्या किया, मेरे माइंड को ओपन कर दिया, एक नई आइडियाज़ की तरफ लेके गए वो मुझे। Richard would always give that extra effort, Mister Weir said. अब वो जो मिस्टर वियर थे वो क्या बोलते हैं कि जो रिचार्ड है वो हमेशा क्या करता है, एक्स्ट्रा एफर्ट करता है, वो अलग ही प्रयत्न करता है हमेशा। बट प्लीज्ड मी, वो कहते हैं सबसे ज़्यादा जो चीज़ मुझे खुशी देती है वो क्या है, here was this person who put in three or four hours at night doing debate research beside doing all his research with butterflies and his other interest. वो मुझे क्या चीज़ खुशी देती है कि ये जो पर्सन है ये क्या करता है, रात को तीन चार घंटे डिबेट की रिसर्च पे भी लगाता है, किस काम के अलावा बटरफ्लाइज की रिसर्च तो वो करता ही है, बाकी इंटरेस्ट भी करता है, ये भी करता है, तो ये सब चीज़ें मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी देती हैं। रिचार्ड जो है वो बहुत ही ज़्यादा कॉम्पिटिटिव है, ऐसा भी उन्होंने कहा, लेकिन कॉम्पिटिटिव स्पिरिट उसके अंदर है, जीतने का जज्बा उसके अंदर है, आपस में कंपटीशन रखता है वो, लेकिन बुरी सेंस में नहीं रखता, उन्होंने ऐसा कहा। वो कहते हैं कि जो रिचार्ड है was not interested in winning for winning sake, वो जीतना सिर्फ जीतने के लिए ही नहीं चाहता है, ठीक है, वो सिर्फ इसलिए नहीं चाहता कि हाँ मुझे जीतना है, या फिर वो इसलिए नहीं जीतना चाहता कि मुझे कोई प्राइज़ चाहिए, रादर वो इसलिए जीतना चाहता है because he wanted to do the best job he could, क्योंकि वो अपनी पूरी योग्यता, योग्यता के साथ अपना काम करता था। For the reason, right reasons he want to be the best. और वो क्या है, सही कारणों से, राइट रीजन से वो क्या बनना चाहता है, बेस्ट बनना चाहता है। And that is one of the ingredients in the making of a scientist. और वो कहते हैं कि यही जो है एक बहुत ही बड़ी क्वालिटी होती है, कंटेंट होता है, इंग्रेडिएंट होता है जो एक पर्सन को साइंटिस्ट बनाता है। Start with the first rate mind, add curiosity. सबसे पहले वो कहाँ से शुरू होता है, सही दिमाग से सोचना शुरू करता है, फिर उसके अंदर क्यूरियोसिटी ऐड करता है, मतलब जिज्ञासा आती है हर चीज़ को देखने की। And mix in the will to win the win for the right reasons. और उसके बाद वो सही कारणों से जीतने की इच्छा उसमें शामिल हो जाती है कि मुझे जीतना है। Ebright has these qualities, Ebright के अंदर ये सारी क्वालिटीज़ थी। From the time the book, वो कहते हैं उस टाइम से जब उसको वो बुक दी थी उसकी मदर ने, the travels of Monarch ten open the world of science to him. वो उस बुक ने क्या किया, पूरी एक साइंस की दुनिया उसके सामने खोल के रख दी। Richard Ebright has never lost his scientific curiosity. और उसके बाद उसने अपनी कभी भी ये जो साइंटिफिक क्यूरियोसिटी थी, शुरू से ही थी वैसे तो, वो उसने कभी भी नहीं खोई। So this was our chapter about Richard Ebright and his journey to become scientist. अगर आपको किसी भी स्टेज पर पहुंचना है, किसी साइंटिस्ट बनना है या कुछ भी अचीव करना है लाइफ में, तो आपको वेरियस स्टेजेस से पास होकर जाना पड़ेगा। तो ये जो चैप्टर है ये भी हम सबको, लर्नर्स को एनकरेज करता है कि किस तरीके से आप छोटी-छोटी डिस्कवरीज की बिगनिंग से बहुत हाइट्स को अचीव कर सकते हो, छू सकते हो। Thank you very much. Please like, share and subscribe our own YouTube channel. Enjoy English with Bhavya Mam. Thank you.